Hello guys, this is a Shiksha Upadhyay. आप सभी का हमारे YouTube channel B.El.Ed course में बहुत बहुत स्वागत है। गाइस, आज के सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं कि जो B.El.Ed के और बाकी जो यूजी PG यानी कि post graduate के एंट्रेंस एग्ज़ाम हैं वो होने वाले हैं। B.El.Ed का entrance exam 26 को है और इसका admit card जो है 11 सितंबर को मिलेगा। तो अगर आपने फॉर्म फिलअप किया है तो ग्यारह सितंबर को ग्यारह सितंबर को आप अपना admit card ले सकते हैं किसी भी साइबर कैफ़े में जाकर। और जो ट्वेंटी सिक्स को ये एग्ज़ाम शुरुआत entrance exam की शुरुआत हो जाएगी। तो गाइज़, चिंता की कोई बात नहीं है, ऐसा नहीं है कि आप लोगों का प्रिपेयर नहीं होगा। आप लोगों ने अब तक जो पढ़ा है वो सभी पूछे जाएंगे और जो नंबर मिलते हैं उससे आपको कॉलेज मतलब कॉलेज का चयन करने में आसानी होती है। तो दिक्कत की कोई बात नहीं है, कोई टेंशन लेने की बात नहीं है, क्योंकि आप लोगों ने जो अभी तक पढ़ा है बस उसी को यहाँ दिया जाएगा। और थोड़ा बहुत अपना जो न्यूज़ है वो भी उससे अपडेटेड रहिए और जो तैयारी किए हैं उसका रिवीजन भी थोड़ा बहुत कर लीजिए। गाइज़, ये तो है कि नौवीं बारहवीं तक के छात्र इक्कीस सितंबर से स्कूल जा सकेंगे। ये B.El.Ed से रिलेटेड नहीं है, जैसे कि इंटरमीडिएट से रिलेटेड है। गाइज, आप लोग यहाँ देख सकते हैं कि लखनऊ विश्वविद्यालय PG post graduate में दाखिले के लिए होगी प्रवेश परीक्षा। B.El.Ed प्रवेश परीक्षा 26 सितंबर को। admit card कब मिलने वाला है? ग्यारह सितंबर को, ग्यारह सितंबर को। तो आप लोग साइबर कैफ़े में जाकर या अपने मोबाइल से ही अपना admit card गेन कर सकते हैं। फिर गाइज, गूगल पर जो न्यूज़ आया था ये अपडेटेड न्यूज़ है लखनऊ यूनिवर्सिटी के लिए और जो B.El.Ed के बच्चे हैं उनके एग्ज़ाम के बारे में ऐसा आया है। तो हम यहाँ जो न्यूज़ है आप लोगों के सामने बता रहे हैं, आप लोगों को ध्यान से पढ़िए, ध्यान से सुन भी लीजिए, समझ भी लीजिए, ताकि आप लोगों को डेट के वजह से कोई दिक्कत ना हो। लखनऊ विश्वविद्यालय के परास्नातक पाठ्यक्रमों में सत्र 2020 से 21 में दाखिले के लिए प्रवेश परीक्षा देनी होगी। प्रवक्ता ने बताया कि परास्नातक कार्यक्रमों के लिए प्रवेश प्रक्रिया जारी है। चूँकि राज्य के किसी भी विश्वविद्यालय के स्नातक अंतिम वर्ष सेमेस्टर परीक्षा का परिणाम अभी तक घोषित नहीं किया गया है, इसलिए प्रवेश प्रक्रिया में देरी हो रही है। जैसे कि ये था कि बच्चे जो प्रमोट कर दिए जाएंगे फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर या फर्स्ट सेमेस्टर सेकेंड सेमेस्टर, लेकिन लास्ट वाले ईयर के या लास्ट वाले सेमेस्टर के उन लोगों का प्रमोशन के बारे में कोई भी कुछ बताया नहीं गया, तो कुछ भी न्यूज़ नहीं है। उन लोगों को ये था कि उन लोगों को नंबर, उन लोगों का एग्ज़ाम होगा और एग्ज़ाम से रिलेटेड रिजल्ट दिया जाएगा। तो अभी तक उसका रिजल्ट घोषित तो नहीं किया गया है, इसलिए जो entrance exam है या नेक्स्ट ईयर या नेक्स्ट एग्ज़ाम या नेक्स्ट course में उनको प्रवेश करने के लिए देरी हो रही है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए entrance exam कराया जा रहा है। प्रवेश परीक्षा की अनुसूची और अन्य प्रक्रियाओं के बारे में घोषणाएँ जल्द ही की जाएंगी। गाइज आपको जैसे कि अगर कोरोना पेंडेमिक से डर लग रहा है तो उसकी भी कोई दिक्कत नहीं है, दिक्कत तो है लेकिन अब परीक्षा जो है ये भी हमें, क्योंकि अब डेट आ गई है तो देनी है, तो हम अब हम अपने आप को सावधानी में रख सकते हैं, अपने आप को जागरूक रख सकते हैं, चीज़ों से अवेयर रख सक रख सकते हैं, ताकि अपने आप का हम अपने अंदर वाले जो डर है, भय है, फियर्स को हम हटाएं और जानकारी को गेन करके हम जागरूक बनें और जो परीक्षा है इसको आसानी से दें। डर को अपने अंदर से हटा दें, क्योंकि परीक्षा अगर डेट आ गई है, अगर हमें एडमिशन चाहिए तो परीक्षा तो देनी ही होगी गाइस। तो इसके बाद देखते हैं कि बीएड प्रवेश परीक्षा के बाद लखनऊ विश्वविद्यालय में अब B.El.Ed पाठ्यक्रम में B.El.Ed पाठ्यक्रम में प्रवेश के लिए प्रवेश परीक्षा कराने का फैसला लिया। यह प्रवेश परीक्षा 26 सितंबर को आयोजित की जाएगी। लखनऊ विश्वविद्यालय के प्रवक्ता डॉक्टर दुर्गेश श्रीवास्तव ने बताया कि परीक्षा के प्रवेश पत्र आगामी 11 सितंबर से डाउनलोड किए जाएंगे। 11 सितंबर से डाउनलोड किए जाएंगे आपके जो admit card हैं। उन्होंने बताया कि यदि कोई अभ्यर्थी अपना पासवर्ड भूल गया है तो वह लॉगिन पृष्ठ पर फॉरगॉट पासवर्ड लिंक के माध्यम से रीसेट कर सकता है। फिर गाइस देखते हैं कि जो क्वेश्चन आता है वो कितने क्वेश्चन रहेंगे और कितने टाइम रहेगा, टाइम उसका ड्यूरेशन देखते हैं। तो 90 मिनट में 100 सवाल, यानी कि 90 जो 90 मिनट में हमें 100 सवाल सॉल्व करने रहेंगे। प्रवेश परीक्षा कुल 90 मिनट की होगी। सब बहुविकल्पी यानी कि जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो सब होंगे, जवाब देने होंगे। प्रत्येक प्रश्न चार अंकों का होगा और गलत उत्तर के लिए एक अंक काटा जाएगा। प्रश्न भाषा की क्षमता, सामान्य जागरूकता, तार्किक क्षमता यानी कि जो रीजनिंग है एवं मानसिक क्षमता क्षेत्र से होंगे। विश्वविद्यालय में कोरोना निर्देशों की अनदे अनदेखी, मतलब जो विश्वविद्यालय है उसमें कोरोना की अनदेखी भी किया जा रहा है कई, क्योंकि इसके पहले जो एग्ज़ाम हुए हैं उसमें बच्चे अपना शिकायत कर रहे हैं। आप यहाँ ये न्यूज़ रीड कर सकते हैं। फिर उसके बाद है कि NSS national service national service scheme, यहाँ आप देख सकते हैं कि एनएसएस यानी कि नेशनल सर्विस स्कीम जो है वो आ, आ, मास्क बैंक की शुरुआत की है। ये राष्ट्रीय सेवा योजना यानी कि एनएसएस लखनऊ विश्वविद्यालय की पहल पर मंगलवार को विश्वविद्यालय परिसर में मास्क बैंक की शुरुआत की गई। कुलपति प्रोफेसर आलोक कुमार राय ने प्रशासनिक भवन में उद्घाटन किया। कुलपति ने सभी शिक्षकों से क्षमतानुसार मास्क बैंक में मास्क जमा करवाने की अपील की। उन्होंने कहा कि इससे अधिक से अधिक मास्क ज़रूरतमंद लोगों में वितरित किए जा सकें। इस अवसर पर कुलपति ने कर्मचारियों को मास्क भी वितरित किए। मास्क बैंक में समाज के सहयोग से अब तक पाँच हज़ार मास्क का संग्रह किया जा चुका है।
फिर गाइज आप यहाँ देख सकते हैं कि दस्तावेज अपलोड करने का तीसरी बार मौका। लखनऊ विश्वविद्यालय में सत्र 2020 से 21 में स्नातक पाठ्यक्रम में प्रवेश के लिए आवेदन करने वाले छात्र छात्राओं को दस्तावेज अपलोड करने का एक और मौका दिया गया है। ऐसे अभ्यर्थी आगामी सितंबर तक अपने दस्तावेज अपलोड कर सकते हैं। विश्वविद्यालय प्रशासन का दावा है कि अभ्यर्थियों की मांग पर यह अंतिम मौका दिया गया है। वहीं जानकारी जानकारों की माने तो विश्वविद्यालय के बार बार कहने पर भी छात्र नहीं आ रहे हैं। बता दें कि विश्वविद्यालय में स्नातक में प्रवेश के लिए आवेदन की प्रक्रिया बीते माह समाप्त हो गई है। पहले चरण में विश्व विश्वविद्यालय ने 24 अगस्त तक दस्तावेज अपलोड करने का मौका दिया था। बाद में तिथि बढ़ाकर 31 अगस्त कर दी गई। अब एक बार फिर तारीख तारीख जो है वो इंक्रीज़ कर दी जा रही है ताकि बच्चे जो हैं अपना दस्तावेज़ अपलोड कर सकें। गाइस जो B.El.Ed के entrance exam में जो क्वेश्चन आने वाले हैं हंड्रेड क्वेश्चन आपको नाइन्टी मिनट में करना है। और ऐसा है कि इसमें जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है तो उसमें की एक विशेषता ये भी रहती है कि माइनस मार्किंग है कि नहीं तो इसमें गाइस माइनस मार्किंग है। आप यहाँ देख सकते हैं ये न्यूज़पेपर का कटिंग है। डॉक्यूमेंट अपलोड करने की डेट बढ़ी, यहाँ ये भी डेट आई है। तो गाइस आप लोगों को इससे रिलेटेड कुछ भी दिक्कत हो रही है तो आप हमसे कनेक्ट कर सकते हैं। अपने यूट्यूब B.El.Ed के यूट्यूब course पर आप लोग कमेंट कर सकते हैं अपने दिक्कतों को। तो गाइस मेरा यही कहना है कि आप लोगों का अगर एग्ज़ाम हो रहा है तो अच्छे से एग्ज़ाम दीजिए सावधानी के साथ, क्योंकि सावधानी हटी तो दुर्घटना घटी। तो प्लीज़ गाइस अपना हेल्थ का, अपने स्वास्थ्य का पूरा ध्यान दीजिए और इसका साथ साथ आप अपने एग्ज़ाम को क्लियर कीजिए। Guys all the best. Guys आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video के साथ। Thank you guys.